चर्चिन पाइलेट वला ही कांगरेस पार्टी से हो लेकिन उनकी चोज आरलपी और बीजीपी से जुड़ी होई है यह एक इस बास से पता लगा जा सकता है क्योंकि ससीन पाइलेट ने का है कि कॉंग्रेस के इतियास को गलत तरीके से पेस के जा रहा है चर्चिन पाइलेट राजस्थान से उप्फू कि यह मत्री बोले है परदेश कोंग्रेस सद्यक ससीन पाइलेट ने का है कि आज वाट्चेप युनिविजीटी में देस और कोंग्रीस पार्टी का इतियास तोर मरोड कर प्रेस किया जा रहा है जहां परदेश कोंग्रेस अद्यक ससीन नहीं सला सकते हैं जो कॉंग्रेस भार्टी जिस मुद्दों से बनाई गई है उन मुद्दों पर अभी कॉंग्रेस के कार्य करता नहीं सल रहे हैं कॉंग्रेस पार्टी ने देश के विकास के लिए रीती नीती बना कर सभी को एक ताकी माला में पिरोया है। आज जी देश का माउल किस तरह से खराब किया जा रहे हैं ये सब जानते हैं। पाइलेट सोमार को बाड़ा पदंबुरा में आयूजीत कॉंग्रेस की परसिक्षन सीवीर को सम्बोधित कर रहे थे। पाइलेट ने का कि आज का यूआ क्या सोचता है क्या समझता है इसके बारे में हमें कारे करना होगा। अब लोगों का ये मानना है कि शसीन पाइलेट की जो जग है वो मुख्यमंद्री के होनी साही है क्योंकि असोग यलोत से कही गुना अच्छी सोस रखने वाले शसीन पाइलेट है। तो राजस्तान सहीत भारत की तरवाम ख़बरों से रूगडू रहने के लिए आप हमारे साथ बनने देए।